कितना झूठ, कितनी मिस इन्फॉर्मेशन और कितना ट्विस्ट करके liberals, कहने को liberals बात रखते हैं। मैंने इतने, और मैं सारी बात बताता हूं, मैंने इतने ट्वीट्स देखे जहां पे ये बोला जा रहा है कि हाई कोर्ट ने मीडिया को बोल दिया है इफेक्टिवली कि Toolkit इन्वेस्टिगेशन को रिलीज ना करें, दिखाएं ना, और इस तरह से स्लांटेड हेडलाइंस देते हैं। इस तरह से स्लांटेड मींस टेढ़ी मेढ़ी हेडलाइंस आ रही हैं ट्वीट्स पे, सोशल मीडिया पे, एक पूरी जो जमात है, जैसे कि टीवी चैनल्स को हाई कोर्ट ने कुछ बहुत बड़ा झटका दे दिया हो। सच क्या है आपको बता देता हूं। हाई कोर्ट ऑर्डर है, ये तो कोई भी पढ़ सकता है, उसमें कैसे आप घुमा सकते हैं बात को? मुझे तो ये हैरानगी होती है। पर होता क्या है, आप लोग हाई कोर्ट ऑर्डर पढ़ते नहीं है, तो कुछ भी जो ये कुछ liberal लुटियंस टाइप के लोग हैं, ये कुछ भी बोल सकते हैं। मतलब किस तरह ट्विस्ट कर देते हैं बात को, किस तरह स्लांट कर देते हैं बात को, देखने वाली बात होती है। तो पहली बात, ग्रेटा Toolkit केस में Disha Ravi कोर्ट गई थी, मैंने बताया था आपको और आप सबने देखा था वीडियो पे कि उन्होंने न्यूज चैनल्स पे, आज तक कर लो, टाइम्स नाउ कर लो, बहुत सारे न्यूज चैनलों पे ये केस डाला कि मेरी प्राइवेसी भंग हो रही है, ये चीजें लीक, दिल्ली पुलिस भी लीक कर रही है और ये सब नहीं होना चाहिए। जहां तक ये बात है, मैंने आपको कहा था कि हाँ, हर अक्यूज्ड के राइट्स हैं, Disha Ravi के भी राइट्स हैं, सबके राइट्स हैं, और ये हमें हमारे समाज में एक बैलेंस आना पड़ेगा फ्रीडम ऑफ प्रेस को लेके और अक्यूज्ड के राइट्स को लेके और इन्वेस्टिगेशन को लेके। ये बैलेंस आएगा, थोड़ा इस तरफ हम बढ़ रहे हैं, हर केस में ये प्रॉब्लम आ रही है तो कुछ बैलेंस आएगा। पर मैंने ये भी कहा था कि फ्रीडम ऑफ स्पीच के अंदर अभी तक कोर्ट्स ने मीडिया को जो बोलना चाहती है बोलने दिया है, बोलने दिया है। तो आज हियरिंग थी इस केस पे और एकदम से आपने पढ़ना शुरू कर दिया, बहुत सारे हैंडल्स ने बोलना भी शुरू कर दिया कि हाई कोर्ट ने डायरेक्ट किया है पुलिस को, हाई कोर्ट ने मीडिया को डायरेक्ट किया है, घुमा घुमा के। सच क्या है, फैक्चुअल बात बता देता हूं आपको, और वो फैक्चुअल बात वही है जो देश का लॉ है, जितना मर्जी ये घुमाने की कोशिश कर लें। पहली बात, Disha Ravi को हाई कोर्ट से कोई बड़ी रिलीफ नहीं मिली है। रिपीट कर रहा हूं, कोई बड़ी रिलीफ नहीं मिली। रिलीफ क्या होता है? अगर स्टे ऑर्डर मिल जाता है। आप सब मेरे को चैनल को जो फॉलो करते हैं वो आप समझ चुके हैं स्टे क्या होता है। अगर तो स्टे ऑर्डर मिल जाए कि मीडिया रिपोर्ट नहीं कर सकती, तो होता कि हाँ, जो वो चाह रही थी एक बड़ी चीज हो गई।
या फिर ये कर दे हाई कोर्ट ऑर्डर कि जो मीडिया ने दिखाया है वो मीडिया को उसके लिए अपॉलोजी करनी पड़ेगी, या वो ट्वीट्स को डिलीट करना पड़ेगा, या वो न्यूज आर्टिकल्स को पुल डाउन करना पड़ेगा, या फिर आपने देखा एक दो केसेस में कि मीडिया को क्लैरिफिकेशन देनी पड़ेगी या अपॉलोजी देनी पड़ेगी। ये सब में से कुछ भी होता तो ये जो सोशल मीडिया पे स्पिन हो रहा है, जिसको हम बोलते हैं गुगली चल रही है, तो समझ आती। हाई कोर्ट ने क्या बोला, जो लॉ है कि दिल्ली पुलिस इंश्योर करे जो उनकी इंटरनल गाइडलाइंस हैं, एक उनका वो भी है, मेमोरेंडम भी है, उसको फॉलो करे। वो वैसे भी दिल्ली पुलिस को फॉलो करना है, ये तो पॉसिबल नहीं है कि दिल्ली पुलिस अपना मेमोरेंडम फॉलो ना करे, राइट। और ये दिल्ली पुलिस के ही रूल्स हैं, ऑफिस मेमोरेंडम है, इसमें क्या डाउट है, राइट। तो वो ही बोला है। दूसरा ये भी बोला है, ये कोई नहीं दिखाएगा कि Disha Ravi या उनकी टीम पुलिस को, आई रिपीट, पुलिस को मिलाइन ना करे, ये भी कहा गया है। अब ये बात दिखाई किसी ने आपको? नहीं दिखाएंगे, ऑब्वियसली नहीं दिखाएंगे। क्यों दिखाएंगे? तो ये तो हाई हाई कोर्ट ने बहुत बैलेंस्ड ऑर्डर जो होना भी चाहिए कि भैया दिल्ली पुलिस अपने रूल्स फॉलो करे, वो करने भी चाहिए और वो मैं भी चाहता हूं करे और आप भी चाहते हैं, पर साथ ही साथ Disha Ravi को भी बोला है कि आप भी ना करें, और ये बोला है कि हाई पुलिस अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकती है एज पर रूल्स, वो पुलिस को करना चाहिए एज पर लॉ। और हाई कोर्ट ने डिक्लाइन कर दिया, और मैं ये दिखा देता हूं आपको कि आप देख लीजिए, हाई कोर्ट ने डिक्लाइन कर दिया कि कुछ भी जो कंटेंट अभी है, जो अभी कंटेंट है, और मैं नहीं तो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया दिखा देता हूं मैं आपको। High court declines at this stage removal of any news or content or tweets by police. High Court declines at this stage removal of any news or contents or tweets by police. खत्म बात। तो ये हुआ है कि भैया कोई बड़ा रिलीफ नहीं मिला। कोर्ट ने कहा है जो रूल्स हैं उसको फॉलो किया जाए, और दोनों साइड्स को, Disha Ravi की साइड को भी बोला गया, पुलिस साइड को भी बोला गया। तो आप जो ये liberal मीडिया में देख रहे हैं कि ये हो गया वो हो गया, कि ये मीडिया गलत दिखाती है, मीडिया सही दिखाती है, ऐसा हाई कोर्ट ने कोई भी मीडिया पे बार नहीं लगाया है। ये जरूर बोला है कि मीडिया को ज्यादा सेंसेशनलाइज नहीं करना चाहिए, मीडिया को, एडिटर्स को वेरीफाई करके वेरीफाइड न्यूज लगानी चाहिए। वो वैसे भी देश का कानून है कि आपको वेरीफाइड न्यूज ही लगानी चाहिए। और मैंने बोला ये डेलिकेट इशू है, इस पे जजमेंट्स आएंगी, बहुत सारे केसेस चल रहे हैं, क्योंकि जो भी केस अब हाई प्रोफाइल हो जाता है, इतने सारे मीडिया चैनल्स हैं, इतने सारे र्यूमर्स भी आ जाते हैं, इतनी सारी अनवेरीफाइड न्यूज भी आ जाती है अक्रॉस चैनल्स, तो वो एक सिस्टमैटिक अप्रोच निकालना पड़ेगा कि अक्यूज के भी राइट्स रहें, और मीडिया के भी राइट्स रहें। पर आज जो ये लॉबी से घुमा रही है बात, वो आपको बता देता हूँ, कुछ भी ऐसा स्टे ऑर्डर नहीं दिया गया है और कुछ भी कंटेंट रिमूव नहीं करवाया गया। That is the fact. So जो भी आपके liberal स्पिन करेंगे उसको इग्नोर कीजिएगा।